W W Backlash premium live event एक अब होने वाला है और एक आज से काफी साल पहले 2018 मई में हुआ था, जिसका मेन इवेंट था Roman Reigns versus Samoa Joe का मैच। और ये इतना बुरा लगा था फैंस को कि फैंस वहां से उठ के जाने लगे थे। मुझे याद है उस टाइम पर भी मैंने इसको वीडियो में बता के कवर किया था और उस टाइम का Roman Reigns और आज के Roman Reigns में तुम लोग डिफरेंस देख सकते हो। मैं सही बताऊं, मैं भी कह सकता हूं कि मैंने इतने टाइम से जो छह साल से ऑलमोस्ट कंटेंट बना रहा हूं, सबसे बेकार टाइम वो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर चल रहा था। खुद भी ऐसा एनर्जी आती नहीं थी कि भाई शो के बारे में बात मैं कैसे करूं। अब वही बात है, अगर मैं ऐसे चुपचाप, हाँ आज डब्ल्यू डब्ल्यू में Roman Reigns आए थे और मेन इवेंट में उन्होंने मैच जीत लिया, तो अगर ऐसे बोलूंगा तो मज़ा ना मुझे बोलने में आएगा ना आपको सुनने में आएगा, क्योंकि एनर्जी लेवल बढ़ा के रखना होता है। तो वो सच में बहुत बुरा टाइम था Roman Reigns के लिए भी, डब्ल्यू डब्ल्यू के फैंस के लिए भी, सबके लिए। But yes, now tribal chief है हमारे सामने और अब तो अलग ही जलवा है भाई Roman Reigns का। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के 112 एपिसोड में। और सबसे पहले गाइस हम लोग शुरू करते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू के king and queen of the ring premium live event के नाम से। Thank God इस नाम को डब्ल्यू डब्ल्यू ने चेंज कर दिया, क्योंकि मैं तो king of the ring premium live event कई बार बोल रहा था, ये किंग एंड क्वीन इतना अजीब लग रहा था बोलने में। अब गाइस डब्ल्यू डब्ल्यू ने उसको ऑफिशियली चेंज कर दिया। आप लोग डब्ल्यू डब्ल्यू के वाला ट्वीट देख सकते हो जहां पर उन्होंने बताया कि सैटरडे को 27 मई को जो डब्ल्यू डब्ल्यू का सऊदी अरेबिया से शो होने वाला है, ये होगा नाइट ऑफ चैंपियन। सबसे दो दिन पहले मैंने आपको बता दिया था कि डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसे टॉक्स में है, हो सकता है इसका नाम चेंज हो जाए, डब्ल्यू डब्ल्यू इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दे बहुत जल्दी, और इसकी जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट है वो भी यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से हो चुकी है। अब सवाल मेरा ये है, दिमाग में मेरे ये कीड़े दौड़ रहे हैं, आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि आप क्या सोचते हो इसके बारे में। नाइट ऑफ चैंपियंस वो जगह होती है जहां पर ऐसा कहा जाता है कि सारी चैंपियनशिप्स को डिफेंड किया जाएगा। अब Roman Reigns के पास दो चैंपियनशिप है, तो फिर Roman Reigns किसके सामने चैंपियनशिप डिफेंड करने वाले हैं, इसको हमने पिछले वाली वीडियो में डिस्कस किया था, कौन पॉसिबल नाम आ रहा है उसको आप लोग जाके देख लेना पिछली वीडियो से। लेकिन <laughs> जैसा स्टेटस रहता है Roman Reigns का, जरूरी नहीं है कि यहाँ पर वो चैंपियनशिप डिफेंड करें। एक चीज जो और डब्ल्यू डब्ल्यू कर सकते हैं, जो हमको पता भी है पहले से रूमर्स में आ रही है कि सेलिब्रेशन होगा Roman Reigns का थाउजेंड डेज का, वो इसी डे के डे के पास होने वाला है, इसी डे पर होने वाला है। तो ऐसे में ऐसा भी हो सकता है कि कोई सेरेमनी वाला सेगमेंट डब्ल्यू डब्ल्यू रख दे, लेकिन चैंपियनशिप डिफेंड होना मांगता है भाई अपने को तो, क्योंकि मतलब ही night of champions premium live event का ही होगा और जो सबसे बड़ी दो चैंपियनशिप है वो Roman Reigns के पास ही है। तो भाई ये तो करना पड़ेगा डब्ल्यू डब्ल्यू को इस वाले शो में। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और ये सीरियस है, लेकिन मेरे चेहरे पर स्माइल क्यों आ रही है, क्योंकि हुआ ही कुछ ऐसा है। फैंस कितने अलग तरीके से चीजों को समझते हैं, लेकिन एक्चुअल में चीज क्या होती है। Seth Rollins Monday Night Raw से निकल लिए थे शो को छोड़ के। ये मैं बात कर रहा हूं पिछले से पिछले वाला जो मंडे नाइट रॉ का एपिसोड हुआ था, क्या हुआ था पूरा सीन वो आपको पता ही है। Seth Rollins माइक पर आए थे, उसके बाद प्रोडक्शन क्रू ने उनसे कुछ बात करी, मैंने सब कुछ आपको बताया हुआ है, और उसके बाद Seth Rollins बिना कोई प्रोमो कट किए वहां से चले जाते हैं। अब हम उस समय पहली बार देख के लगा कि अच्छा Seth Rollins का सेगमेंट ही ऐसा था कि कूल दिखाने के लिए उनको माइक पर से वो ऐसे गाना ऐसे करके निकल लिए। फिर हमें पता चला कि नहीं, शायद टाइम कम था, इस वजह से जो प्रोडक्शन वाले बंदे उन्होंने बताया Seth Rollins को कि तुम्हारा जो भी था प्लान था अब वो कैंसिल, अब तुमको जाना पड़ेगा। लेकिन एक्चुअल में हुआ क्या था वो अब समझ में आया है। जो आई विटनेस इन सारी चीजों का, उनकी तरफ से हमको ये बात पता चलती है, जो कि उन्होंने रिवील करी wrestling द फ्रेडी पॉडकास्ट में, और यहाँ पे हमको ये पता चला कि भाई Seth Rollins गुस्से में थे बहुत ज्यादा। उनको सबसे पहले तो इस बात से प्रॉब्लम हुई कि जब मैं प्रोमो कट करने आ रहा हूं तो ये बीच में कमर्शियल कैसे डाला, और जब कमर्शियल डाला भी तो उसके बाद फिर वो वहां से निकल लिए, और वो सिर्फ वहां से नहीं निकले, वो सीधा शो से ही निकल लिए उसके बाद। और गाइस हमने जो उसके बाद का मंडे नाइट रॉ का एपिसोड देखा, यानी कि जो इस हफ्ते का रॉ का एपिसोड था, वहां पर Seth Rollins कहीं पर भी नहीं थे। तो गाइस यहाँ पे बहुत सारी बातें चल रही है Seth Rollins के बारे में कि कैसे उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू के शो से निकल रही है निकल लिए। और ये अभी इससे पहले रिसेंट में जो सबसे ताजा केस हुआ है वो साशा बैंक्स एंड नेओमी का था, और उसके बाद आप लोगों ने देखा कि भाई क्या हुआ, मतलब नेओमी तो अब तक आई नहीं है डब्ल्यू डब्ल्यू में और साशा बैंक्स दूसरी कंपनी के अंदर जा चुकी हैं। तो ये शो से वॉकआउट करना कोई छोटी चीज कभी भी नहीं होती। और जब ये Seth Rollins जैसे सुपरस्टार की तरफ से आ रही है जो कि बहुत ज्यादा लॉयल है कंपनी के लिए, उसको पता है कैसे चीज़ें सारी वर्क करती हैं, वो सारी चीज़ें जानता है, तो डेफिनेटली कोई छोटा मोटा इश्यू तो होगा नहीं, क्योंकि Seth Rollins ऐसे भी सुपरस्टार नहीं भाई कि मतलब छोटी छोटी बातों के पीछे इतनी बड़ी कहानी बनाए, क्योंकि सारे लोग डब्ल्यू डब्ल्यू के जो है उनके क्लोज हैं, चाहे ट्रिपल एच हो चाहे विंस मैकमैहन है, फिर जो भी नाम मैं, मैं ले सकता हूँ यहाँ पे। तो ये अब मामला काफ़ी गड़बड़ सा हो गया है। अब देखो इस बात का तो मैं आपको थोड़ा सा दिलासा दे सकता हूँ कि सिचुएशन बुरी नहीं होने वाली Seth Rollins और डब्ल्यू डब्ल्यू के बीच में, क्योंकि बहुत टाइम से एक दूसरे के लिए काम कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ काम करते हैं। तो ऐसा तो नहीं है कि Seth Rollins कोई ऐसा डिसीजन लेंगे कि भाई वो कंपनी से छोड़ के चले गए, मतलब एक शो छोड़ के जा सकते हैं, लेकिन ऐसा मुझे नहीं लगता कि वो कंपनी छोड़ेंगे। मुझे लगता है कि आराम से बैठ के एक मीटिंग के अंदर सारी बातें सुलझाई जा सकती हैं। और Seth Rollins बहुत गुस्से में थे इस बात को लेकर भाई कि कैसे उनका सेगमेंट किस वे में बुक किया गया है। होपफुली जो चीज़ें वो अच्छे से सॉर्ट आउट हो जाए इनके बीच में। शायद जो मैं नेक्स्ट अपडेट आपको दूंगा उसके अंदर कोई और बातें मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में, क्योंकि अब तक जितना कुछ मैं आपको सब कुछ बता रहा हूँ, लेकिन होपफुली चीज़ें अच्छी हो जाएं और मैं उम्मीद भी करूंगा, मतलब इतना मैं कंसर्न नहीं हूँ उसको लेकर, क्योंकि पता है Seth Rollins और डब्ल्यू डब्ल्यू वाले आ जाएंगे सेम पेज पे। आ रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू का ड्राफ्ट भी, और गाइस ड्राफ्ट में विंस मैकमैहन का क्या रोल होने वाला है इसके बारे में अपडेट है। तो अपडेट यह है कि विंस मैकमैहन की इन्वॉल्वमेंट नहीं होने वाली ड्राफ्ट में, और विंस मैकमैहन मतलब जो भी सुपरस्टार आपको ड्राफ्ट में इधर से उधर एनएक्सटी से रॉ से स्मैकडाउन से जो भी सारा शेकअप होने वाला है उसमें विंस मैकमैहन का कोई रोल नहीं हो रहा होने वाला। विंस मैकमैहन के रिटर्न से ड्राफ्ट पर कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला। अब क्या इसका मतलब यह है कि विंस मैकमैहन इन सारी चीजों को हैंडल नहीं करना चाहते? मेरे ख्याल से अगर विंस मैकमैहन का इसमें रोल, सॉरी एक चीज आपको बताता हूं, असली अखाड़ा पॉडकास्ट का डिटेल एपिसोड आ चुका है डब्ल्यू डब्ल्यू के बिकने के बारे में, बिकी क्यों बिकी, विंस मैकमैहन का क्या रोल है, कितने क्रिएटिव रोल में वो है, कितनी शेयर्स हैं उनके डब्ल्यू डब्ल्यू के पास अभी भी, ये आपको पता नहीं होगा। पूरा डिटेल में एपिसोड बनाया है, और वैसे भी हमारा जो पॉडकास्ट है वो टॉप 50 में आ चुका है इंडिया में, wrestling में ऑलरेडी नंबर 1 है। तो गाइस उसको जाके सुनना जरूर, डिस्क्रिप्शन से सारे लिंक आप लोगों को मिल जाएंगे। Spotify पे मैं आपको प्रेफर करूंगा। अगर आपको नहीं पता ना क्या चल रहा है, किसको बिकी, कितना बिकी, बहुत सारी ऐसी नई बातें मैंने आपको बताई जो कि शायद आपको अभी तक नहीं पता होंगी और मैंने वीडियोस के अंदर भी नहीं बताई है, तो आप लोग वहां से जाकर उसको सुन सकते हो, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। और उसमें से फिर आपको ये भी आइडिया लग जाएगा कि विंस मैकमैहन का क्रिएटिव पावर और रोल कितना है, क्योंकि स्टेक्स भी है उनके पास अभी डब्ल्यू डब्ल्यू के। पूरी वो बिकने वाला जो सीन है, आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए, उसको जाके आप लोग सुन लेना। और लेकिन फिलहाल अपडेट ये है कि ड्राफ्ट में उनका कोई भी रोल नहीं है। एंड नेक्स्ट स्टोरी की तरफ चलते हैं जो कि रिलेटेड है ब्रॉक लेसनर और कोडी रोड्स से। अब ब्रॉक लेसनर और कोडी रोड्स का मैच एक्सपेक्टेड है एट बैकलैश पुएर्तो रिको में जो होने वाला है। मैंने आपको ये बताया था कि ये मैच क्यों हो रहा है, उसको भी आप लोग जाके पिछली वीडियो से जान लेना। अब गाइस इस मैच के जो बैटिंग ऑड्स हैं वो निकल के आ चुके हैं और मैच के जो बैटिंग ऑड्स हैं वो फेवर करते हैं कोडी रोड्स को कि वो इस मैच में हराने वाले हैं ब्रॉक लेसनर को। और जो ऑड का अंतर है वो भी काफ़ी अच्छा खासा ही है। तो ये थोड़ा सा मतलब मैं अगर मेरे से कोई अगर तुम ब्रॉक लेसनर मैच को जीतेंगे तो भी मैं बोलूँगा कि ब्रॉक लेसनर जीत जाएंगे, मतलब कोडी रोड्स की इतनी धज्जियां उड़ जाएंगी। और अगर ये बोलोगे कि कोडी जीत जाएंगे तो मैं कहूँगा ऐसा कैसे हो सकता है, ब्रॉक तो अभी बीच वाले मूड में है, ऐसे थोड़ी अभी ढेर हो जाएगा। तो बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा इसका रिजल्ट। अब मुझे तो पूरी उम्मीद लग रही है कि इस मैच में एंड में कोई स्क्रू एंडिंग होने वाली है, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू ने इसको सिर्फ एक है ना बैकलैश में बड़ा मैच करने के लिए किया, जैसा मुझे समझ में आ रहा है। तो शायद हो सकता है कि फिर इस मैच का रिजल्ट कुछ इस वे में निकल जाए। अगली स्टोरी भी गाइस कोडी रोड्स से रिलेटेड, और केविन नैश ने रिसेंटली इसके बारे में बात करते हुए ये कहा कि जब कोडी रोड्स के पास जो है चैंपियनशिप आए तो ऐसे में उनको एक हील मटेरियल भी बनाया जा सकता है। मतलब उन्होंने कोडी रोड्स के heel t की बात करी कि कैसे अभी क्योंकि बहुत ज़्यादा जो कोडी रोड्स सुपरस्टार है उसके पास बेबी फेस वाला बहुत तगड़ा रिएक्शन है, तो एकदम से जब वो टर्न होगा ना हील में तो वो एक परफेक्ट मौका होगा डब्ल्यू डब्ल्यू के पास वैसा करने का। अब मुझे केविन नैश की बात तो काफ़ी सही लगी है, लेकिन ये देखा जाए कि अभी अपने बेबी फेस वाले कैरेक्टर को भी बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर करना है कोडी रोड्स को। ऑब्वियसली केविन नैश ये नहीं कह रहे कि नेक्स्ट रॉ में ही ऐसा हो जाना चाहिए, बट यस वो काफ़ी मूवमेंट बढ़िया होगा और तगड़ा होगा जब कोडी रोड्स heel t करेंगे। और क्योंकि वो करेंगे क्राउड पे, क्योंकि क्राउड ही उनको इतना ज़्यादा सपोर्ट करता है, तो क्राउड का रिएक्शन भी उस टाइम पर अमेजिंग होगा। और ये मूवमेंट को डब्ल्यू डब्ल्यू को अच्छे से बनाना होगा क्योंकि प्लेटफॉर्म सेट है, बस वो अच्छा काम करने की देरी है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पे जो अपनी क्वार्टर कॉल करती है अर्निंग के लिए करती है, मतलब आपको पता ही है चार होते हैं ये साल में, और तो जो पहली अर्निंग कॉल उनकी होने वाली है वो होगी अगले महीने तीन मई को, जहां पे डब्ल्यू डब्ल्यू बताएगी उनको कितना प्रॉफिट हुआ, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। अभी कंपनी बिकी भी है तो इसके दौरान भी काफी सारी चीजें चेंज हुई होंगी। अभी यूएफसी मतलब अभी वो जो मर्जर है वो हो तो गया लेकिन वो लिस्ट नहीं हुआ कंबाइंड कंपनी के तौर पर, तो अभी डब्ल्यू डब्ल्यू की जो कॉल है वो सेपरेटली होगी। मैं देखने के लिए इंटरेस्टेड हूँ कि आगे जाके जब ये साथ में होंगे तो फिर किस तरीके से अपने फाइनेंशियल स्टैट्स शेयर करेंगे। इसके बारे में हम लोगों ने असली अखाड़ा पॉडकास्ट में बात की, तो उसका आप लोग जाकर डिस्क्रिप्शन सुन लेना। बार बार इसलिए प्लग कर रहा हूँ क्योंकि एक बार सुन लोगे तो समझ में आ जाएगा। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और ये रिलेटेड है सी नेशन लीडर John Cena से। तो John Cena के बारे में रिपोर्ट ये है कि क्लैश एट चैंपियंस नहीं क्या था भाई, क्लैश एट द कैसल तो कंफ्यूज कर दिया, हाँ Night Of Champions जो डब्ल्यू डब्ल्यू का प्रीमियम लाइव इवेंट होने वाला है बैकलैश में, वहां पे डब्ल्यू डब्ल्यू टॉक्स में है, अर्ली टॉक्स में है John Cena को शो पर लाने के लिए। हालांकि अभी तक कुछ भी कंफर्म नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि John Cena ने अग्री कर लिया, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू इंटरेस्टेड है John Cena को लाने के लिए। अब आपको पता ही है जब भी डब्ल्यू डब्ल्यू अप्रोच करती है John Cena को तो ऐसा हार्डली ही होता है कि John Cena मना कर दें। जैसे कुछ भी हुआ रेसलमेनिया में वो आ गए, Roman Reigns के साथ फ्यूड करनी थी तो उसके लिए भी वो आ गए। हमेशा जो John Cena है वो अवेलेबल रहते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए, फिर अपने शेड्यूल में सब टाइम निकलवा लेते हैं। तो अच्छी बात होगी अगर W W night of champions premium live event में John Cena को बुक कर पाती है और हमको भी देखने में मजा आ जाएगा। आज की नेक्स्ट फाइनल स्टोरी की बात करते हैं जो कि रिलेटेड है कल के स्मैकडाउन के शो से। आपको यहाँ पर मैं नोट्स दिखा देता हूँ जो कि कल के स्मैकडाउन के लिए हैं। Kevin Owens, Sami Zayn, Matt Riddle जो है कल स्मैकडाउन को किक ऑफ करेंगे। रकेल रॉड्रिगेज एंड लिव मॉर्गन का सेलिब्रेशन वाला भी सेगमेंट होगा जहां पर Sonya Deville and Chelsea Green इसको जो है इंटरप्ट करेंगे। जे ऊसो एंड पॉल हेमन के बीच में टेंशन होंगे। अब इसके बारे में थोड़ी सी और बात करेंगे। LA Knight versus Xavier Woods का मैच होने वाला है आईसी टाइटल शॉट के लिए या फिर ड्राफ्ट मूव टीज, ऐसा करके कुछ हो सकता है इनके बीच में। नाकामोरा वर्सेस मैट कैप मॉस का मैच होगा शिंसुके नाकामोरा के रिटर्न पे, और नाकामोरा की जो फ्यूड है वो स्टार्ट होगी कैरन क्रॉस के साथ में। Santos Escobar versus Damian Priest और Matt Riddle versus Solo Sikoa का मैच होने वाला है शो के मेन इवेंट में। इवन यहाँ पर Usos versus Kevin Owens and Sami Zayn undisputed WWE tag team championship के लिए रीमैच का भी जो सेटअप है वो होगा। अब गाइस अगर बात हो कल Roman Reigns की, तो जैसे मैंने आपको बताया कि पॉल हेमन एंड जे ऊसो के बीच में टेंशन बढ़ेंगी, लेकिन अभी किसी एंड पर नहीं जाने वाली। Roman Reigns आके इनके बीच में जो है जो भी बात है वो फाइनल करने वाले हैं, और कल के शो पर एक्सपेक्टेड नहीं है कि Roman Reigns आएंगे, आ जाएं तो फिर वो अच्छी बात है, लेकिन फिलहाल शो पे ऐसी एक्सपेक्टेशन के साथ मत देखना। बाई गाइस आप लोग डिस्क्रिप्शन जाके असली अखाड़ा पॉडकास्ट जरूर सुनना। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो, and see you guys in my next video.